ओब स्यांते आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासनपल हमें बाबा साक्सातकार मूर्थ बनाने के लिए रोज अच्छी अच्छी बाते सिखाते हैं जब हम साक्सातकार मूर्थ बन जाएंगे तो सेवा इतनी तेजी से आगे बढ़ेगी जिसकी हमें कल्पना भी नहीं थी कहीं किसी देवी का साक्सातकार होगा कहीं किसी देवी का किसी देवता का गनेश का अनुमान का विशनु का और चार और जज़ेकार हो जाएगी लोग ज्यान लेने के लिए, राजयोग सीखने के लिए बहुत तेजी से भागेंगे, लाखों लोग रोज जुडने लगेंगे बाबा से, इसलिए हमें साक्सातकार मूर्द बनना आवस्चक है, वैसे भी हम जानते हैं, जिस भी स्थान पर निमित आत्मा की और उस निमित स्थान के वाइब्रेशन्स बहुत अच्छे होते हैं, मा की सेवाएं बहुत वुर्दी को पाती हैं, तो हम इस अक्सातकार मूर्द बनना है, इस कार्थ है, हम अपनी स्थिती को ऐसा बना लें, कि हम से दूसरों को साक्सातकार होने लगें, बिन-बिन तरह के साक्सातकार होंगे, एक हमारे स्वरूप को इस तरह देखेंगे, आत्मा के मस्तक में आत्मा बहुत जस्वी रूप में चमक रही है, कुछ दूसरे लोग हमें फरिष्टिस्व रूप में देखेंगे, कुछ तीसरे लोग इस देव-देवियों के रूप में देखेंगे, किसी को हमारी जगे बाबा दिखाई देंगे, तो ये सब खेल बहुत चलने वाला है, अब आप समझ सकते हैं इतनी बड़ी चीज, को साक्षातकार करा देना, लेकिन जो साक्षात साक्षातकार मोट बन जाएंगे, वो तो दिखाई देंगे ही, अब कोई व्यक्ति सजा धजा आपके सामने घूम रहा हो, वो आपको दिखाई देगा, किसी की परसनल्टी बहुत आकरसक हो, वो सब को दिखाई देती है, हम जिस स्वरूप में पहुँच जाएंगे, जिस स्वरूप में इस्थित हो जाएंगे, हमारा वही स्वरूप दूसरों को दिखाई देगा, तो हमें विशेस रूप से अपनी purity को बहुत बढ़ाते चलना है, ये प्योर संसकार हमें साक्सातकार मूर्थ बनाएंगे, क्योंकि देवताओं में या इस देव देवियों में purity संपूर्ण है, purity के वल ब्रह्म चरिये नहीं आप सब जानते हैं, संपूर्ण रूप से हर्थ तरह के व्यर्थ से मुक्त बन जाएं, और दूसरी चीज बहुत योग-योगत आत्मा, फालो फादर करने वाली आत्माएं साक्सातकार मूर्थ बनेगी, जैसे सुरू में, ब्रह्मा बाबा की जगहे सिरिक्रसन दिखता था बहुतों को, क्योंकि बाबा इस नसे में, इस वमान में बहुत रहते थे, कि मैं ही सिरिक्रसन था, ये सरीर छोड़ कर पुनहें में वही बन जाओंगा, और वैसा ही बनने का, उन्होंने फिर स्रेश पुर्शार्थ किया, तो उस नसे के कारण उनके सुरूप में, शिरिक्रसन दिखाई देता था, वैसे भी आप देखें या, कोई व्यक्ति किसी के प्यार में मगन हो, वैठा हो, तो देखने वाले भी देखते हैं, कि ये यहां कर रहे हैं, तो हम सभी बाबा की याद में इसी तरह मगन हो, अपनी सभी कमियों को निकालते चलें, अपने को महान बनाते चलें, अपने पुर्शार्थ पर बहुत ध्यान दें, इसमें लंबे काल के ब्यास की तो आवश्यकता होती है, लेकिन इस समय सभी को ग्यान, योग की विदियां और सब कुछ, एसेंस रूप में प्राप्थ हो रहा है, ओ अनुभव की द्वारा जो साड निकले हैं, उस रूप में प्राप्थ हो रहा है, इसलिए अप्तिवर गती से आगे बढ़ना सहज हो जाता है, जो भी समय आपके पास है, उसमें धुन लगा दें, ब करना पड़ता है, तब हम साक्सात का अर्मोर्त बन जाएंगे, तो चलें जरात गहन तफस्या करें, अपनी धारनाओ को स्रेष्ट करें, अपने खुसंतुस्त आत्मा, शक्तिसाली आत्मा, बहुत पवित्र आत्मा बनाएं, तो हम दुसरों के लिए साक्सात का अर्मोर्त बन जाएंगे, और इस धरा पर बाबा की पर तक्स तक के जैजैकार के नगारे गुजने लगेंगे, ओम स्यांते,